हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, पहल के आइकन को प्रेस करें, हमारे चैनल की न्यू अपडेट्स के लिए बिस्मिल्लाई रह्माने रहीं, अस्सलाम अलेकूं आज हम बना रहे हैं लौकी का रायता, जिसके लिए हमें चाहिए होगा दही, यह हमने ले लिए तकरीपन आधा किलो दही है, इसको अच्छी तरह फेट लिए है नमप, एक चाह का चमच, यह अपने टेस्ट के मताबिक कुटी हुई मिर्च, एक चाह का चमच, हरा धनिया, हरी मिर्चे, थोड़ा सा हरा धनिया और दो हरी मिर्चे और यह भागार के लिए इसके लाल मिर्च, कड़ी पत्ता, जीरा और प्याज, कड़ी पत्ता हमने धो के सुखा लिया था, यह फ्रेश वाला नहीं है जब जादा आजाता है घर में तो हम उसे धो कर उसे सुखा लेते हैं, अक्सर काम में आ जाता है तो हम शुरू करते हैं करते हैं झाल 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 यह जब प्यास काली हो जाती तो यह कड़वाहट सी आ जाती है और फिर वह चीज का कलर भी खराप कर देती है और टेस्ट भी तो इसको हरका गुल्डन ब्राउन करतेंगे यह प्यास हमारी ब्राउन होने के कड़ी बारे ही है तो इसमें हम अपने भगार की दूसरी चीज़े यह कड़ी पत्ता और जीरा जीरा एक चाय का चमाच सफेद जीरा हमने लिया था और यह पांच अदर लाल मिट्च और इसको भी इसके साथ साथ प्राई कर लेगे यह क्रें आप 65-35 आप जुक्त चर्वा बात मुद्ध हम अच्छा से निया और अग्छा हम ब्राउस लाय और और आपको जादा ओपसंद तो आप डालें विशाधा नहीं कि ढाए। नहीं कि यह बीचा से न पास्ता इसमें अच्छी तरह बने गए करदस्ता भगार हमारा ये तैयार हो गया है इसका फ्रीय हो गई है गूर्थिप्य।्ययर फ्र्रेश कडी पत्ता है आपके पास आप और वह तो और ज्यादा अच्छा खुब सुरत लागेगा और खाने में यह बिल्कुल हमारा भगारत तयार हो गया है इसे हम मिक्स करेंगे और और फ्लेम को कर देंगे अब बन और ये इस पर हम मिड़ना है रहा है इस पर अच्छी तरह ही खारा डाल देंगे यह हमारा रायता तयार हो गया है इसमें हम यह उपर से थोड़ी सी हरी मिर्चे जो हमने बचाई थी हरा धनिया बचाया था यह हम डाल देंगे यह बहुत ही मज़ेदार अच्छा राइता है हमारा लौकी का राइता तयार है और यह बहुत ही क्विक रेसिपी है बहुत अच्छी और बहुत मज़ेदार आप इसको ट्राइ करें आपको यह रेसिपी पसंद आए इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताके हर आने वाली नई वीडियो आपको पहले मिल सके है अपना बहुत सा खयाल रखेगा अलाहाफिस हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में थैंक्स पो वाज़िग दिस वीडियो अलाहाफिस